जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, दिवाली का त्योहार हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक है। लोग दिवाली और उसके आसपास पड़ने वाले त्योहारों का पूरे साल भर इंतजार करते हैं। दीपावली को दीपों का त्योहार कहा जाता है। यह दीप पर्व पूरे पांच दिन तक चलता है, जिसकी शुरुआत धनतेरस से हो जाती है। धनतेरस के दिन धनवंतरी देव, लक्ष्मी जी और कुबेर महाराज की पूजा की जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि साल 2023 में धनतेरस का त्योहार किस दिन मनाया जाएगा, खरीदारी का शुभ मुहूर्त क्या होगा, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा। साथ ही साथ हम बताएंगे कि इस दिन धनतेरस के दिन क्या खरीदने की परंपरा है, धनतेरस के दिन कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जो कि आपको जरूर ही अपने घर में लाना चाहिए, इससे बरकत मिलती है। इस वस्तु को खरीदने से लंबे समय तक समृद्धि बनी रहती है। तो इसी विषय पे चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन धन्वंतरी जी प्रकट हुए थे, इसलिए इसे धन्वंतरी जयंती के नाम से भी जाना जाता है। पांच दिवसीय दिवाली का आरंभ धनतेरस से होता है। धन्वंतरी देवी समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे। धन्वंतरी देवी जब प्रकट हुई थी तो उनके हाथों में अमृत से भरा कलश था। इसी कारण धनतेरस के दिन बर्तन आदि खरीदने की परंपरा है। मान्यता है कि इस दिन खरीदारी करने से आपकी संपत्ति में तेरह गुना की वृद्धि होती है। तो चलिए जानते हैं साल 2023 में धनतेरस का पर्व कब होगा। तो आपको बता दें कि त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 10 नवंबर 2023 को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट पे। वहीं त्रयोदशी तिथि समाप्त होगी 11 नवंबर 2023 को दोपहर एक बजकर संतावन मिनट पे। आपको बता दें कि धनतेरस की पूजा प्रदोष काल में होती है। इस प्रकार देखा जाए तो प्रदोष काल में त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर को प्राप्त हो रहा है। तो साल 2023 में धनतेरस का त्योहार या धनतेरस का पर्व 10 नवंबर 2023 दिन शुक्रवार के मनाया जाएगा। धनतेरस पूजा का शुभ मुहूर्त शाम छह बजकर बीस मिनट से रात आठ बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इसके अलावा खरीदारी का शुभ मुहूर्त की बात करें तो खरीदारी का शुभ मुहूर्त दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट से लेकर शाम छह बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। अगर आप इस मुहूर्त में खरीदारी कर लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप 11 नवंबर को भी दोपहर से पहले खरीदारी कर सकते हैं।
अब चलिए जानते हैं कि धनतेरस पर ये चीजें जरूर आपको घर पे लाना चाहिए। ऐसे मैं दस चीजों के नाम बताऊंगी। सबसे पहले है कि धनतेरस पर अगर संभव है आपके लिए तो सोने के आभूषण अवश्य खरीदें। अगर संभव नहीं है तो चांदी का सिक्का खरीदें। चांदी का सिक्का भी नहीं खरीद सकते तो आप इस दिन नमक का पैकेट घर में जरूर खरीद कर लाना है। इसके अलावा धनिया के बीज भी बहुत खरीदना जरूरी होता है, इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। खील बतासे भी आप खरीद कर धनतेरस के दिन ला सकते हैं। इस दिन झाड़ू तो जरूर ही खरीद कर घर में लाना है, क्योंकि झाड़ू को देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। इस झाड़ू को दिवाली पूजन करके, इस झाड़ू को दिवाली पूजन करके पुरानी झाड़ू को फेंक कर इस्तेमाल करना है। साथ ही धनतेरस वाले दिन ही लक्ष्मी और गणेश की प्रतिमा भी लानी है आपको। इस दिन आप गोमती चक्र जरूर लाएं, कौड़ी जरूर खरीद कर लाएं। इस दिन आप मिट्टी के दिए जरूर लाएं और धनतेरस से लेकर दिवाली तक इसी मिट्टी के दिए को जलाना चाहिए। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं जो आप धनतेरस के दिन खरीद कर ला सकते हैं। अगर कुछ बड़ा करना है आपको धनतेरस वाले दिन तो वाहन खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि पीतल के बर्तन, चांदी के बर्तन, तांबे के बर्तन भी खरीद सकते हैं। श्री यंत्र लाना इस दिन बहुत ही शुभ होता है। शंख भी आप ला सकते हैं इस दिन। कमल गट्टे की माला तो अवश्य ही लानी है धनतेरस वाले दिन और इसे लक्ष्मी पूजा में जरूर शामिल करना है। शंख भी धनतेरस के दिन लाकर और लक्ष्मी पूजन करते समय उसे अवश्य ही बजाना चाहिए। ये कुछ मैंने जरूरी वस्तु या सामग्री की डिटेल्स दी जो कि आपको धनतेरस के दिन लाना चाहिए। बात करें कि कुछ ऐसी भी चीजें हैं जो धनतेरस के दिन आपको भूल कर भी नहीं लाना है, जैसे कांच का कोई भी सामान खरीद कर नहीं लाना है, नुकीली धारदार चीजें खरीद कर आज नहीं लानी है आपको, काले रंग के कुछ भी नहीं लाना है आज के दिन। बहुत से लोग धनतेरस वाले दिन वस्त्र खरीदते हैं, नए वस्त्र, तो काले रंग के वस्त्र आज के दिन भूल कर भी नहीं खरीदना है। इसके अलावा आपको बता दें कि प्लास्टिक का कोई भी सामान आज के दिन नहीं लाना है, लोहे की कोई भी सामग्री आज के दिन घर में खरीद कर नहीं लाना है। इसके अलावा अगर आप सोच रहे हैं कि आज के दिन घी और तेल खरीद ले तो भूल कर भी आज के दिन घी और तेल आपको नहीं खरीदना है। आप चाहे तो धनतेरस से पहले खरीद ले या धनतेरस के अगले दिन खरीदे। तो ये मैंने संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो में आप लोग को दी। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।